Don't worry, ये चीज़ी मैगी डोनट ऐसा कुछ भी नहीं है, बट ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है। तो मैंने ना बहुत सारे लोगों को ऐसा ये चीज़ पफ स्विट्स की एक पफ पेस्ट्री काइंड ऑफ आती है जो फ्रोज़न होती है, उससे बहुत सारी रेसिपीज़ बनाते हुए देखा था, तो मैंने सोचा कि हम भी ट्राई करते हैं। तो पहले ली बहुत सारी चीज़ जितनी मैंने निकाली है ना उतनी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, जस्ट सेइंग। और ये है फ्रोज़न चीज़, ठीक है, ये इंडिविजुअल लेयर्स में पैक्ड होती है और फ्रीज़ करके रखनी होती है, फ्रिज में नहीं। पर एक चीज़ याद रखना, जब आप इसको फ्रीज़र से निकालो ना तो टेन मिनट्स में यूज़ कर लो, नहीं तो ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है कि आप इसको कोई शेप नहीं दे सकते, ठीक है। तो फिर इसमें मैंने डाली बहुत सारी मोज़रेला चीज़। आप इसमें कुछ भी मतलब और भी चीज़ें डाल सकते हो, जैसे सब्जियां डाल लो, कॉर्न, कैप्सिकम सब डाल सकते हो, ठीक है। और फिर ओरिगैनो, चिली फ्लेक्स। पता है बेसिकली मैंने ये क्यों ट्राई करा, क्योंकि अनियन cheese rings खाई हुई है मैंने और मुझे बस ऐसा लगता है यार कि बस ये रिंग्स में अनियन ना होता तो cheese rings कितनी मस्त लगती। हाँ, तो बेसिकली जैसे वीडियो में देखा ना वैसे ही रोल कर लो इसको, ठीक है। अगर what's your favourite cafe food, मतलब अगर आप कैफ़े में जाओ तो आपको क्या ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे गार्लिक ब्रेड, अनियन रिंग्स और क्या क्या ऑप्शंस होते हैं कैफ़े में, स्टार्टर्स बहुत सारे होते हैं। हाँ ठीक है, बताओ मुझे क्या आपका फेवरेट है, ठीक है। फिर हमने इसका एक रिंग सा बना दिया और इसको कर दिया हमने फ्राई, ठीक है। अब आप लोग पूछ रहे हो यहाँ पे मैगी क्यों पड़ी है, तो इसका एक ही रीज़न है, जो मैगी का एक्स्ट्रा मैगी मसाला आता है ना वो मेरे पास नहीं पड़ा था, तो मैं सोच रही थी कि मैं क्या करूँ, तो मैंने मैगी खोल के यूज़ कर ली। उसके बाद ये जो बची हुई मैगी थी ना, इसको यूज़ करना बड़ा मुश्किल था, बिकॉज़ मैगी मसाला के बिना क्या ही करूँ मैं उसका। एनीवेज ठीक है, फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ा एक्सेसिव ही मसाला डाल लिया, पर फिर भी कम, मैगी मसाला ज़्यादा हो गया, ऐसी कोई चीज़ हो भी सकती है क्या। Oh and this is my hack for like cheese pulls with hot stuff. मैं ना नॉर्मली छोटे, बहुत छोटे टिश्यूज़ लेती हूँ और वो दोनों साइड पे एक हाथ के नीचे और दूसरे हाथ के नीचे लगा के चीज़ पुल कर देती हूँ। और मोस्टली ऐसा होता है ना वीडियो में वो टिश्यू दिखता नहीं है, पर इस बार दिख गया तो मैंने सोचा मैं बता ही देती हूँ कि मैं कैसे चीज़ पुल्स करती हूँ। और उसके बाद एंड प्रोडक्ट दिखाने से पहले मैं टिश्यू साइड पर रख देती हूँ। तो ये है हैक। हैक अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर दो and if you are new then subscribe. Also मुझे बताओ कि आपको चीज़ कितनी ज़्यादा पसंद है on a scale of one to hundred. Okay, bye bye.